Hello hello everyone very very good morning welcome और welcome back to my channel welcome back to my new vlog so कैसे हैं सब? I hope बहुत अच्छे होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। बस अभी देखिए नहा धो कर के आई हूँ, चाय बन रही है। वैसे खाना वगैरह सब कुछ बन गया है, सब रेडी है, मिल्क बॉईल हो चुका है, खाना बन गया है, हस्बैंड ऑफिस जा चुके हैं, बच्चों को भेजा नहीं है ठंड की वजह से और बस चाय ही बन रही है, पूजा वगैरह कर ली है मैंने। तो कुल मिलाकर के सुबह के जो भागा दौड़ी वाले काम होते हैं वो हो गए हैं, अब मेरे आराम वाले काम चल रहे हैं। तो चीनी इसमें ख़त्म थी तो मैंने वो बड़े वाले डिब्बे से पहले तो इसमें डाल दी है चीनी, छोटे से डिब्बे में रखती हूँ ना, इसमें आसान रहता है मेरे को। तो बस देखिए पानी डाल दिया है, चाय पत्ती डाल दी है और मिल्क मैंने बताया बॉईल हो ही गया था तो मिल्क डाल देते हैं और चाय अपनी करते हैं फटाफट से रेडी। और ठंड है बट मेरे को थोड़ा सा दिक्कत है कि मैं जब नहा करके आती हूँ ना तब मैं स्वेटर नहीं पहन पाती हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि मतलब उलझन सी होती है और उसके बाद बाद में मैं स्वेटर डाल लूँगी, लेकिन जस्ट नहाने के बाद मैं स्वेटर वगैरह कुछ नहीं पहन पाती हूँ, दिक्कत होती है मुझे, उलझन होती है। तो बस इसीलिए स्वेटर नहीं पहना है। ये ज़रूर है कि नहाने के बाद <laughs> आधे घंटे ब्लोअर के सामने बैठ जाती हूँ ठंड में, तो फिर ठंड नहीं लगती है। और देखिए जब तक चाय बन रही है तब तक मैं यहाँ पर ब्रेड जो है वो फ्राई कर दे रही हूँ बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे तो आज घर में ही हैं और उन्हों उनको चाय के साथ ब्रेड चाहिए ही, मतलब चाय तो वो नहीं पीते हैं दोनों, आयना यशी कोई नहीं पीती हैं, बस ब्रेड रहता है तो खा लेती है। फिर मेरे को भी लगता है कि मैं थोड़ा इनको ब्रेकफास्ट में क्या ही दूँ, ब्रेड मेरे को इजी पड़ता है, तो इसीलिए मैं ब्रेड जो है फ्राई कर दी हूँ। थोड़ी सी नमकीन इनकी फेवरेट वाली आलू भुजिया ले ली है, बस चाय रेडी है तो चलिए चलते हैं।
तो फ्रेंड्स देखिए चाय तो हम लोगों ने पी ली है। आयना यशी अभी देखिए चाय ब्रेड अपना खा रही हैं, नमकीन खा रही हैं और दोनों नहा करके आ गई हैं। मैं भी नहा के आई हूँ, थोड़ी देर पहले ही नहाई हूँ। और देखिए मैं ब्लोअर के सामने बैठी हूँ, बहुत ज़्यादा ठंड है यहाँ मथुरा में ना, दो दिनों से बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। और अभी टाइम क्या हो रहा है, साढ़े ग्यारह हो रहा है। तो बस मैं चाय पी रही हूँ, तो मैं अब जा रही हूँ वीडियो एडिट करूँगी और उसके बाद अपलोड करूँगी। उसके बाद देखते हैं कि क्या करना है। वैसे खाना तो बन ही गया है पूरा। गाइस मुझे एक वीडियो शूट करना था कोलैबोरेशन वाला, तो मैंने अभी जस्ट शूट किया है उसे और उसके बाद ब्रांड को भेजा तो ब्रांड ने अप्रूव किया है और अब जा कर के वीडियो की एडिटिंग हुई है। एक बज के दस मिनट हो गए हैं, अब मेरा वीडियो आज का जाएगा। और अभी मैंने बच्चों को खाना भी नहीं खिलाया है, ना मैंने खाया है, सिर्फ चाय हुई है। खैर बच्चों को फ्रूट वगैरह मैंने दे दिया था तो वो लोग खा रही हैं और धूप में बैठी हुई हैं तो धूप में बैठ के फ्रूट खा रही हैं। मैं बस वीडियो अपलोड करके जा रही हूँ अभी किचन में, खाना बनाऊंगी। और देखिए इतना ज़्यादा लेट हो गया, खाना पीना खाया नहीं है, जबकि खाना मेरा सुबह ही बन जाता है, मॉर्निंग में ही।
मुझे मार रही है।
अम्मा दीदी मुझे मार ली थी। कब मारा अम्मा?
नहीं मार।
कब
आयना यशी चलो रोटी बना रहे खाना खा लो आ जाओ।
नहीं मुझे आपने चाय नहीं बनवाई आज। मैं आपकी बात नहीं मान रही आप मेरी बात नहीं मानी।
आ जाओ। जल्दी से चलो।
मुझे
तो मैंने ना गरम गरम रोटियाँ अभी बनाई हैं बच्चों के लिए आटा लगा करके और दाल गरम कर दी है तो अभी मैं खाना लगा देती हूँ अपने लिए भी और बच्चों के लिए भी।
वीडियो एडिट करने में जितना टाइम लगता है ना और जितना शूट करने में, उतना ही टाइम मुझे उसे अपलोड करने में और थंबनेल सोचने में, टाइटल सोचने में लगता है। कुल मिलाकर के मेरे तीन घंटे या चार घंटे जाते ही हैं वीडियो सिर्फ अपलोड करने में। और शूट करने के लिए तो वो तो डेली मेरा पूरा दिन चलता है, क्योंकि हर एक चीज़ आप सभी के साथ शेयर करनी है तो हर एक चीज़ शूट भी करनी होगी। और यशी भी आ गई हैं देखिए खाना खाने।
गाइस अभी मैं यशी और आयना को स्टडी करवा रही थी तो आयना ने तो अपना पूरा जो इसको मुझे पढ़ाना था वो इसने पढ़ लिया है।
तो
और यशी अभी टेबल इसको दी गई थी फोर की लर्न करने के लिए तो वो सुना नहीं पाई है।
बताओ ना।
तो आयना अब उसे पढ़ा रही है और ये लर्न कर रही है। और जब लर्न कर लेगी तो इसकी भी छुट्टी हो जाएगी। अब देखते हैं कि यशी को कब तक
जिसने पूरा पढ़ लिया है उसे ही मार पड़ी है और जिसने पूरा नहीं पढ़ा उसको मारनी पड़ी है।
हम्म।
Four ten fourteen.
आयना यशी को काफ़ी देर से फोर की टेबल लर्न करवा रही है, बट उसे मस्ती आ रही है, वो याद ही नहीं कर रही है। अब जब तक लर्न नहीं कर लेती ना तब तक मैंने इन लोग को बोल के रखा है कि खेलने नहीं जाओगी, जब मुझे सुना दोगी तभी जाओगी। और बस वो उसे पढ़ा ही रही थी, तो मैंने सोचा कि चलो रूम एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा इन दोनों ने गंदा कर दिया है, तो मैं कहती वो वाले सिंगल वाले बेड में तुम लोग बैठो, तब तक मैं ये रूम कम से कम सही कर दूँ। बहुत बिखरा लग रहा है, बहुत गंदा। मुझे अगर बेडरूम गंदा रहता है ना तो मुझे एकदम अच्छा नहीं लगता, इसीलिए मैंने इन लोग को हटा दिया है। सिंगल वाले बेड में इन दोनों को बोला है कि उसी में ही बैठो तुम, तब तक ये वाला भी बेड क्लीन हो जाएगा। हो ही गया है, बस पिलोज़ वगैरह रख देते हैं और जो कंबल है, ब्लैंकेट है, उसे थोड़ा सा फोल्ड करके रख देते हैं साइड में नीचे तरफ। तो बस देखिए ये भी हो रहा है। आयना अभी उसे अच्छे से स्टडी करवा रही है, साथ में बाल भी अपने सही करी, मुझसे बोल रही थी, लेकिन फिर मैंने कहा पहले तुम बाल सुलझा दो अपने, तो वही सुलझाने में लगी हुई है। मुझे ना मैं सोच रही हूँ कि आयना और यशी के थोड़े बाल ना कटिंग भी करा दूँ, क्योंकि एक स्कूल जब ये लोग जाती है ना तब थोड़ा लेट हो जाता है बालों की वजह से, टाइम ज़्यादा लग जाता है, उलझ जाते हैं बहुत इनके बाल। तो अभी वो जब तक सुलझाएगी तब तक मैं हॉल में आ गई हूँ। टेबल में चाय वगैरह थोड़ी इन लोगों ने गिरा दी थी, तो बस उसको साफ़ कर दिया है। रूम भी साफ़, हॉल भी साफ़, किचन मैंने पहले ही क्लीन कर दी थी। तो घर का जो साफ़ सफाई वाला काम है वो तो अभी फ़िलहाल के लिए हो गया, बाकी दो घंटे बाद तो फिर वैसे ही हो जाना है, वो दोबारा करेंगे। और उसके बाद फिर देखिए मैं आ गई थी। अभी मैं टाइम बता दूं आपको, साढ़े चार बज रहे हैं और अभी मेरे पास सिर्फ डेढ़ घंटे हैं ये कपड़े धुलने के लिए। मैं रात में या शाम को, रात में तो खैर नहीं, शाम को या दोपहर में ही हमेशा मशीन लगाती हूँ। और अभी जैसे ये शाम तक पाँच बजे तक या साढ़े पाँच बजे तक भी धुल जाते हैं तो इनको ड्राई करके चेयर में रख दूँगी और सुबह सुबह मैं इनको डाल दूँगी तो वो तुरंत सूख जाएंगे।
अब मुझे जिस हिसाब से धूप आती है घर में, उसी हिसाब से काम करने होते हैं। तो बस मशीन जो है वो चल रही है।
जी, आपने मिल्क फिनिश कर लिया बेटा? बॉटल कहाँ है? बॉटल वहाँ रखी जाती है मिल्क फिनिश करके। जल्दी से वहाँ उठाइए और अपनी पिलो सही करिए। पिलो जहाँ रखी जाती वहाँ रखिए। हाँ ठीक है। अब बॉटल दीजिए मुझे। Good girl, very good girl, good. अब आ जाओ। अब
अब यशी की कंघी कर देती हूँ। सुबह से मैंने इनके बाल नहीं सही किए, सुबह से बहुत काम था मेरे पास, आप सभी देख ही रहे हो। तो बस अभी इन्हें पार्क में जाना था खेलने के लिए, तो बस अब जाके कंघी कर रही हूँ इनकी। अब ये दोनों जाएंगी पार्क में, अब मैं अपने किचन के काम करूँगी, साथ के साथ में कपड़े भी जो मेरे अभी मशीन में धुल रहे हैं उनका भी ध्यान देना है ताकि वो जल्दी से जल्दी धुल जाएं और मैं उन्हें ड्राई करके रख दूँ। फिर वहाँ
तो फ्रेंड्स अभी ना आयना और यशी को नीचे भेज दिया है, खेलने के लिए गई हैं। वैसे मौसम तो बहुत ठंडा है, लेकिन फिर भी बच्चे काम आने वाले हैं तो वो खेलने गए हैं। और अभी मैं कहाँ जा रही हूँ, मैं मशीन लगाई हुई हूँ, तो दो बार मैंने मशीन घुमा दी है। अब लास्ट बार उसका पानी निकाल के नया पानी भर देते हैं और ड्राई करके रख देंगे और सुबह सुबह उन्हें फैला देंगे, क्योंकि आजकल धूप का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। तो अभी रात में धुल दिए हैं तो सुबह आराम रहेगा, सुबह सुबह फैला दूंगी तो सूख भी जाएंगे। तो चलिए बालकनी में चलते हैं। फ्रेंड्स अभी ना शाम के साढ़े सात बज रहे हैं और मुझे जाना था डॉक्टर के यहाँ, तो मैं बस निकल रही हूँ। अभी थोड़ी देर पहले ही हस्बैंड आए हैं और मुझे थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी दांतों में, तो बस वही दिखाने जा रही हूँ डेंटिस्ट के यहाँ।
तो देखिए साढ़े सात जो है वो बज रहे थे और बस हम लोग निकल आए हैं। तो आयना को आज आगे बैठना था तो वो आगे बैठ गई है और यशी को भी ऐसे बैठना था, लेकिन वो बैठा नहीं रही तो वो रो भी रही थी। और बस जा रहे हैं डेंटिस्ट के यहाँ, बस पहुँच ही गए हैं, घर के पास में, ज़्यादा दुकान दूर नहीं थी। और क्या है ना कि मेरे दांतों में हमेशा ही दिक्कत कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आती रहती है। एक बार मेरा आरसीटी हो भी चुका है नीचे दांत में, और मैं बहुत अवॉइड करती हूँ कि डेंटिस्ट के पास ना आना पड़े, बट बहुत ज़्यादा जब प्रॉब्लम पड़ जाती है ना तो आना ही पड़ता है। और उसके बाद डेंटिस्ट को दिखा करके फिर हमारे पास टाइम था, काफ़ी टाइम था, क्योंकि वहाँ आधे घंटे ही लगे डेंटिस्ट के यहाँ, ज़्यादा टाइम नहीं लगा। तो आठ बज रहे थे। फिर आयना लोग को बहुत दिनों से, और ये क्रिसमस में भी यहाँ पे रेस्टोरेंट में आने के लिए बोल रही थी, बट क्रिसमस में भी नहीं आ पाए थे, तो उधर से फिर हम लोग यहाँ रेस्टोरेंट में आ गए हैं। और रेस्टोरेंट क्या है, इनको तो ये पार्क लगता है क्योंकि यहाँ इतने झूले हैं, यहाँ पे इनके मस्ती करने की बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसलिए इनको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और उसके बाद फिर हमने सोचा चलो अब खाना कौन जा कर के बनाएगा, यहीं पे खा करके ही चलते हैं। तो बस अब ऑर्डर करेंगे खाना और थोड़ा टाइम लगेगा, तो खाना वाना खा के बस निकल रहे हैं हम लोग।
और आज का ब्लॉग आप सभी को कैसा लगा है मुझे कमेंट करके आप सभी ज़रूर बताइएगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं आपसे न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।